Hello student, good morning all of you. हमारा जो टॉपिक चल रहा है, जो लेसन चल रहा है हमारा द लास्ट लेसन, उसके ऊपर हम ट्रांसलेशन आपको करवा रहे हैं आजकल, ठीक है ना। आज कल हमने क्या किया था, हमारा जो लास्ट सेंटेंस था that what a thunderclap what's, ये वाला सेंटेंस हमारा था what a thunderclap what's. यहाँ से हमने आगे आज देखना है इसको। क्या कहा था लिटिल फ्रेंच के ऊपर, जब मिस्टर एमएल ने कुछ अनाउंस किया कि I want to you very attentive today because this is my last French lesson due to the reason of the war France last Prussia and led by Bismarck. This was the Franco-Prussian Wars between 1870 and 1871. That timing period, the two districts more affected and the school lives very much disturbed. Alsace and Lorraine, two districts are very much affected after that war. The timing period of 1870 and 1871. तो जो लॉरिन और अल्सेस के दो ज़िले हैं वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड रहे और स्कूल लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा उनका। तो उसी के ऊपर ये लेसन में डिस्कस हमारा हो रहा है। तो जब एम एल ने अनाउंस किया सभी के सामने कि this is my last lesson, तो what a thunderclap these words were to me कहता है लिटिल फ्रेंच, यानी कि इन शब्दों का मेरे ऊपर कितना ज़्यादा आघात पहुंचा, यानी कि स्तब्ध करने वाले वर्ड्स थे। ओ the wretched that was what they had put up at the town hall, यानी कि उन्होंने टाउन हॉल के लिए क्या नहीं किया मिस्टर एम एल ने, बहुत लंबी सर्विस उन्होंने वहाँ की है। तब जो ये नीचे का पूरा का पूरा पैरा है इधर से, इसको थोड़ा गौर से आपने देखना है क्योंकि ये पूरा का पूरा मोनोलॉग है। इधर से स्टार्ट होता है मोनोलॉग, मैं आपको टिक लगा के दिखाता हूँ। इधर से ये मोनोलॉग है पूरा, ये पूरा, इसको ध्यान से नोट करना है आपने। That's called monologue, M O N O L O G U E. ये क्या है? मोनोलॉग है। मोनोलॉग का मतलब होता है स्वगत कथन, यानी कि जिसको आदमी क्या करता है किसी भी प्ले में सेल्फ एनालिसिस करते हुए अपने आप में बातें करता है, अपने आप से बात करता है। तब फ्रेंच भी अपने आप से मोनोलॉग का प्रयोग करते हुए इधर का ये इतने पूरा का पूरा पैरा जो है क्या सोचता है, वो कहता है कि माई लास्ट लेसन, यानी कि मेरा अंतिम अध्याय। वाई, क्यों? I hardly knew how to write, शायद ही मैं लिखना जानता था। I should never learn any more, मैंने ज़्यादा कभी नहीं सीखा। I must stop here there, यानी कि मुझे अब रुक जाना चाहिए। Then oh how sorry I was for not learning my lessons, तब कहता है ओ मुझे कितना दुख हो रहा था कि मैं अपने अध्याय को, पाठ को नहीं सीख सकता था। फॉर सीकिंग बर्ड्स एग्स और going sliding on the Saar, क्या कहा गया है, और पक्षियों के अंडे तलाशने और तालाब में तैरने की वजह से वह जो है किताबें That books my books that had seemed such a nuisance a while ago यानी कि वह किताबें जो थोड़ी देर पहले मुझे एक बेवकूफ़ लगती थी न्यूसेंस का मतलब बेवकूफ़, बेकार लगती थी। So heavy and to carry यानी कि जिनको ले जाने में मुझे ऐसा लगता था, भार महसूस होता था। माई ग्रामर मेरा व्याकरण and my history of the saints यानी कि संतों का इतिहास वर ओल्ड फ्रेंड्स यानी कि मेरे पुराने मित्र। Now that I could not give up मैं उनको त्याग नहीं सकता। And M M L mister M M L तो टू उनको भी नहीं त्याग सकता है, उनको भी नहीं छोड़ सकता। The idea that he was going away यानी कि विचार ये सब मेरे दिमाग में दौड़ रहे थे। That I should never see him again मैं उनको अब कभी देख नहीं पाऊँगा। Made me forget all about his ruler and how cranky he was यानी कि मैं उन सब चीज़ों को मुझे भूलना होगा और उनका क्रोध क्रैंकी ही वॉज़ यानी कि जब वो रूलर आयरन रूलर अपने आर्म्स के नीचे दबा के आते थे, वो सब चीज़ें क्या है मेरे लिए अब बीते हुए दिनों की बात हो जाएगी। पुअर मैन पुअर मैन ये शब्द यूज़ किया है यहाँ पर। ये पुअर मैन जो शब्द यहाँ पर यूज़ किया गया है पुअर मैन किसके लिए यूज़ है? एम एम एल के लिए यूज़ है। It was in honour of this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes यानी कि ये जो लास्ट का अध्याय पढ़ाने के लिए वो आज आए थे, उन्होंने सुंदर सुंदर जो कपड़े पहने हैं, वो अंतिम अध्याय के दिन ऐसे कपड़े उन्होंने पहने हैं। एंड now और अब I understood मैं समझ गया था कि why the old man of the village were sitting there in the back of the room आज क्यों ये गाँव के सभी लोग जो हैं, वो क्या हैं? ये बैक बेंचेज में क्यों बैठे हैं? देखो why the old man of the village were sitting there in the back of the room यानी कि जो पुराने लोग, बुज़ुर्ग लोग बैठे हैं, ये क्यों बैठे हैं? अब मेरी समझ में आया। It was because they were sorry क्योंकि वो क्या करना चाहते हैं? खेद प्रकट करना चाहते हैं। That they had not gone to school more अब वो भी कभी विद्यालय नहीं जा पाएँगे। It was their way of thanking our master for his forty years of faithful service and of showing their respect for the country यानी कि अपना क्या? It was the their way of the thanking our master यानी कि हमारे मास्टर यानी कि एम को धन्यवाद व्यक्त करने का एक तरीका था उनका, यानी कि इस forty years of faithful service उनके इस चालीस साल के सेवा भाव, ये चालीस साल उनको जो उन्होंने सर्विस दी है of and of their respect for the country that was there no more यानी कि अपने राष्ट्र को सम्मान दिया जो अब उनका नहीं रहा। While I was thinking all of this जब मैं इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहा था I heard my name called मेरा नाम पुकारा गया। It was my turn to recite अब अध्याय को सुनाने का मेरा टर्न था, मेरी बारी थी। What would I not give have given to be able to say that dreadful rule for the participle all through मुझे खुद पता नहीं था कि मैं बिना भयभीत हुए that dreadful rule वो भयभीत करने वाले मेरे जो रूल मुझे पार्टिसिपल के बताने थे, मैंने उनको without very loud and clear बहुत ऊँची आवाज़ में और बिल्कुल स्वच्छ आवाज़ में, साफ आवाज़ में बिना गलती किए हुए बोल दिया। एंड विदाउट वन मिस्टेक बिना किसी गलती के। But I got mixed up on to the first words and stood there यानी कि एक एक शब्द करके मैंने उन सब का सार एम एम एल को बताया। Holding on to my desk, यानी कि अपने डेस्क को पकड़े हुए, my heart beating, मैंने मेरा हृदय क्या कर रहा था, बीटिंग मैंने धड़क रहा था ज़ोर ज़ोर से, and not daring to look up, और मुझे ऊपर देखने की बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी। I heard Mister Hamel say to me, मैंने सुना कि मिस्टर एम एल मुझे कह रहे थे क्या, I would not scold you, मैं तुमको डांटने नहीं जा रहा हूँ, little French, you must feel bad enough, आपको बहुत बुरा लग रहा होगा। सी मैंने देखो, how it is, यह कैसे हो गया। Every day we have said to our self, हम प्रत्येक दिन अपने आप से कहते थे, बा बा बा, बी ए एच लिखा है, बा का मतलब यहाँ बच्चे के लिए है। I have plenty of time, हमारे पास बहुत समय, ऐसा सोचते थे हम। I will learn it tomorrow, इसको हम कल सीख लेंगे। एंड now you see, अब आप देख रहे हो, where we have come out, हम कहाँ आ गए हैं। Ah that is a great trouble with Alsace, यह क्या है, अल्सेस का दुर्भाग्य है। She puts off learning till tomorrow, हम हर कार्य को कल के लिए याद करने के लिए रखते थे। Now those fellows out there will have the right to say you, अब क्या है, हम किसी भी कार्य को कल के लिए छोड़ देते थे, अब हमारे साथ क्या है, I have the right say to you. इस बात को मैं आपको बहुत पहले से बताता था। How it is, यह कैसे हो गया। You pretend, तुम दिखावा करते थे, टू बी the Frenchman होने का, and yet you can neither speak nor write your own language. अब आप अपनी भाषा को न कभी लिख सकते हैं न बोल सकते हैं। But you are not the rust, लेकिन अभी भी कुछ नहीं हुआ। Poor little French, we all have a great deal to reproach our self with, यानी कि हम सबको क्या करना है, इसको जीवंत रखने का प्रयास करना है, रिप्रोच रखने का प्रयास करना है। Your parents were not anxious enough to have you learn, आपके माता पिता, आपके पेरेंट्स भी आपकी पढ़ाई के लिए, सीखने के लिए बहुत जिज्ञासु नहीं रहे। They prefer to put you to work on a farm और that mills, आपके माता पिता क्या हैं, क्या चाहते थे, वो भी आप चाहते थे कि आप फार्म में काम करो, मिल्स में काम करो, so as to have a little more money, जिससे कि क्या धन आ जाए हमारे पास। एंड I, और मैं भी, I have been to blame also, मैं अपने आप को भी क्या ब्लेम लगाता हूँ। I have not often sent you to water my flowers instead of learning your lesson, मैं भी क्या करता था, अध्याय पढ़ाने के बजाय आपको फ्लावर्स में क्या करता था, वाटरिंग करने के लिए भेजता था। And when I wanted to go fishing, जब मैं फिशिंग करने के लिए जाता था, मछली पकड़ने जाता था, did I not just give you a holiday, आपको छुट्टी नहीं देता था। Then from one thing, और एक चीज़ और, अनदर, दूसरी, एक के बाद दूसरी चीज़ बोलते गए M M L, M M L one town का आ गया, यानी कि M M L one town का मतलब एम एम एल बोलते गए to talk of the French language, मैंने फ्रांसीसी भाषा के बारे में, सेइंग, और कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, that it was the most beautiful, यानी कि यह क्या है, सबसे सुंदर भाषा है। इधर आपको एक पिक्चर बनाया गया है, ये पूरा फ्रांस है, ठीक है ना, ये फ्रांस है और इसके जो डिस्ट्रिक्ट हैं अल्सेस और लॉरेन भी इसमें दर्शा रखे हैं, ठीक है ना। इसको आप उसके माध्यम से देखना, ठीक है। उसके बाद आगे क्या कह रखा है, most beautiful language in the world, यानी कि क्या है, संसार की सबसे सुंदर भाषा है, सबसे अच्छी भाषा है। द क्लियरेस्ट यानी कि बहुत स्वच्छ भाषा, द मोस्ट लॉजिकल तर्कपूर्ण भाषा है। That we must guard it among us and never forget it, हमको इसकी रक्षा करनी चाहिए, हमको इसको कभी भूलना नहीं चाहिए। Because मैंने क्योंकि one a people are enslaved, जब भी कोई गुलाम बनाया जाता है, as long as they hold fast to their language it is as if they had the key to their prison, यानी कि जब भी कोई आदमी अपना गुलाम बनाया जाता है तो उनके पास सिर्फ एक चीज़ जो होती है प्रिजन में, वो क्या होती है, एक भाषा होती है, लैंग्वेज होती है। वो जेल में जाने के बाद भी उनकी जो भाषा है वो जीवंत रहनी चाहिए, जीवित रहनी चाहिए, और वो भाषा को उन्होंने चाबी के रूप में यूज किया है। Key of key to their prison लिखा है, यानी कि जेल की क्या है, चाबी है उनकी भाषा। Then he open the grammar, उन्होंने तब व्याकरण की किताब खोली, and read us our lesson, तब हमारा अध्याय पढ़ाया। I was amazed to see how well I understood it, मैं बड़ा चकित था, अमेज्ड मैंने आश्चर्यचकित होना, मैं बड़ा आश्चर्यचकित था कि कैसे क्या कहते हैं मुझे समझ में आज ये सब कुछ आ रहा था। All he said seemed so easy, बहुत सरल लग रहा था मुझे, सो इजी बहुत सरल। I think मैं सोच रहा था, टू मैंने भी, that I had never listen so carefully, मैंने आज तक इतनी सावधानी पूर्वक जो है कभी अध्याय को नहीं सुना। And that he had never explained everything with so much patience, और बहुत ज़्यादा पेशेंस धैर्य के साथ उन्होंने एक्सप्लेन किया। इट्स मुझे ऐसा महसूस इसलिए हुआ क्योंकि और दिनों में ध्यान नहीं देता था। आज मैंने अगर ध्यान दिया तो मुझे क्या लग रहा था कि ये बहुत ज़्यादा ध्यानपूर्वक बहुत पेशेंस से एम एम एल पढ़ा रहे हैं। It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew before going away. मुझे ऐसा लग रहा था कि बेचारे एम एम एल ये चाहते हैं कि जाने से पहले सब कुछ हमको बता जाएं, and to put it into our heads at one stroke. और ऐसा लग रहा था उनको देखकर कि एक बार में हमको सब कुछ बता देना चाहते हैं वो आज। आफ्टर द ग्रामर मैंने व्याकरण के बाद वी हैड अ लेसन, हमारे पास दूसरा अध्याय आया इन राइटिंग मैंने लिखने का। That day मैंने उस दिन M M L had new copies for us, हमारे जो एम एम एल हैं थे, हमारे टीचर थे, उनके पास हमारे लिए नई कॉपीज़ थी। Written in a beautiful round hands, जिसमें क्या लिखा था, सुंदर सुंदर लिखा हुआ था कॉपियों के बाहर से, France Alsace France Alsace. They looked like little flags floating everywhere in the school room. ऐसा लग रहा था कक्षा के कक्ष में कि पूरा कमरा जो है हर जगह क्या है झंडे तैर रहे हैं, किसके, फ्रांस और अल्सेस के। Hung from the rod at the top of our desk, यानी कि हमारे डेस्क में क्या ऐसा लग रहा था बिल्कुल झंडे लगे हैं। You ought to have seen how everyone set to work, हर कोई क्या है अपने अपने कार्य में व्यस्त था, हर कोई बच्चा। And how quiet it was, कितना शांत दिन था। The only sound was the scratching of the pens, यानी कि सिर्फ एक आवाज़ जो आ रही थी, स्क्रैचिंग की आ रही थी, किसकी, पेन्स की, यानी कि कलम की आवाज़, ओवर द पेपर मैंने पेपर के ऊपर।
Once some beetles flew in, कुछ भौरे जो हैं उनके भौरे के भौरे के आवाज़ें आ रही थी कमरे में। But nobody paid any attention to them, लेकिन किसी ने भी इनकी ओर ध्यान नहीं दिया। Not even the littlest ones, छोटे बच्चों ने भी नहीं, यहाँ तक कि जो बच्चे क्या कर रहे थे, who worked right on tracing their fish hooks, जो बच्चे छोटे छोटे बच्चे जो हैं मछली के कांटे खींच रहे थे। मछली के कांटे का मतलब स्क्रैचिंग कर रहे थे पेन पेंसिल से अपनी कॉपी में। As if they was French, ऐसा लग रहा था जैसे वो भी क्या हो, फ्रेंच हो। टू मैंने भी। On the roof of the pigeons cooked very low, छत पर क्या है, धीरे धीरे आवाज़ में कबूतर कबूतर के कूकने की आवाज़। And I thought myself, अपने आप से मैंने सोचा, will they make them sing in German even the pigeons, यहाँ तक कि पिजन्स मैंने कबूतर भी क्या कर रहे हो, जैसे वो भी जैसे फ्रेंच भाषा को गुनगुना रहे हो, यानी कि even the pigeon, the pigeons लिखा है, ठीक है ना। यहाँ तक आपने ट्रांसलेशन देखना है, ठीक है ना। लास्ट में जो कल मैंने पढ़ाया था उससे आगे का ट्रांसलेशन आपने यहाँ तक देखना है। आज इसके वर्ड मीनिंग को अपनी फेयर कॉपी में करना है। अगला जो चैप्टर आएगा नेक्स्ट, अगला जो पार्ट आएगा पिजन से आगे, ये अगला पार्ट जो है हम कल फिनिश करेंगे, ठीक है ना। यहाँ तक कि आपको क्या करना है, ट्रांसलेशन करना है, ट्रांसलेशन कॉपी अलग बनानी है और आपको वर्ड मीनिंग पर कंसंट्रेट करना है, ठीक है ना। Thank you.